गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बच्चों, आज हम व्याकरण का पार्ट पाँच नाम वाले शब्द पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, आप इस संसार में हर चीज़ का कोई ना कोई नाम होता है। हम उन्हें उनके नाम से ही बुलाते हैं। आपको पता है, आज आप आजकल तो घर पे हैं तो आपके, आप आसपास कई चीज़ें देखते हैं। उन सभी चीज़ों का कोई ना कोई नाम होता है। आप जब मम्मी के पास किचन में जाते हैं तो वहाँ आपको कई चीज़ें दिखाई देती हैं, जैसे कटोरी, चम्मच, गिलास और चावल, दाल, आटा, डिब्बे, मिक्सी आदि। आपने देखा बच्चों, हर चीज़ का कुछ ना कुछ नाम होता है। ऐसे ही जब बच्चों, जब आप क्लास में होते हैं, तब आप कई चीज़ें देखते हैं, जैसे चौक, डस्टर, कुर्सी, टेबल, ब्लैक बोर्ड, डस्टबिन आदि। इस प्रकार बच्चों, आपने देखा हर वस्तु का कोई ना कोई नाम है। जब आप पार्क में जाते हैं, इस प्रकार वहाँ पे भी आपको कई चीज़ें दिखाई देती हैं। फूल, वृक्ष, चिड़िया, बेंच, झूले, है ना बच्चों? चलो, आपको अब हम इस पाठ को रीड कर, पढ़ के सुनाते हैं। इस संसार में प्रत्येक वस्तु का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है। सब वस्तुओं, लोगों तथा जगहों के अलग अलग नाम होते हैं। इन्हें नाम वाले शब्द कहते हैं। अब नीचे दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपने चित्र में क्या क्या देखा, उनके नाम लिखिए। बच्चों देखिए, ये क्या क्या है? शेर, पेंसिल, सेब, गाजर, गुलाब, लड़का, तोता, घर, पुस्तक, डॉक्टर, पेड़, मधुमक्खी। आपने देखा कि हर चीज का कोई ना कोई नाम है। प्यारे बच्चों, आपने पढ़ा कि हर चीज का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है। अब आइए हम कुछ प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों आदि के नाम पर एक नज़र डालते हैं। प्राणियों अर्थात व्यक्तियों के नाम। महात्मा गांधी, महात्मा बुद्ध, राकेश, रेखा, वीणा, सचिन आदि। ये सब क्या हैं? व्यक्तियों के नाम हैं। स्थानों के नाम यानी जगहों के नाम। लक्ष्मी नगर, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चिड़ियाघर आदि। वस्तु, अब हम आपको वस्तुओं के नाम भी बताते हैं। पुस्तक, खिलौना, मिठाई, टॉफी, कार, कुर्सी आदि। ये सब हमारे वस्तुओं के नाम हैं।
पशु पक्षियों के नाम कुत्ता, शेर, भालू, खरगोश, मोर, तोता, कौवा आदि, ये हमारे पशु और पक्षियों के नाम हैं। अब हम आपको फलों के नाम बताते हैं। आम, सेब, संतरा, अमरूद, केला, चीकू, पपीता आदि। फूलों के नाम गुलाब, गेंदा, जूही, रजनीगंधा, बेला, चमेली आदि, ये सब फूलों के नाम हैं। नदियों के नाम गंगा, यमुना, गोदावरी, कोसी, कावेरी, नर्मदा आदि, ये हमारे नदियों के नाम हैं। बच्चों, संसार में आपने देखा हर चीज़ का कोई ना कोई नाम होता है। नाम अनेक प्रकार के होते हैं। व्यक्तियों के नाम, वस्तुओं के नाम, पशु पक्षियों के नाम, स्थान आदि के नाम। बच्चों, ये आप चैप्टर, ये पार्ट आप घर से पढ़ के आएंगे। कल कक्षा में इसके, इसको हमें सुनाएंगे। Good bye students.